हेलो स्टूडेंट, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel R P public school Jogither Sibiganj Bareilly में। देखिए, आज हम आपके लिए लेकर के आ गए हैं एक्सरसाइज, जैसा कि हमने पिछली वीडियो में बताया था 5.4 एक्सरसाइज हमारी चल रही है और इसके अंतर्गत जो है हमने आपके लिए बता दिए थे अति लघु प्रश्न सभी करा दिए थे। अब हम इस वीडियो में आपके लिए बात करेंगे लघुत्तरीय प्रश्नों की। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न होने वाले हैं लघुत्तरीय, क्योंकि ये कहीं ना कहीं सब एनसीईआरटी प्रश्न है, बेहतरीन प्रश्न है। तो इनको आप जहां तक है अच्छी तरीके से सीखेंगे। और हम आपके लिए यहाँ पर पांचवा प्रश्न करा रहे हैं जो कि लघुत्तरीय प्रश्न है एक्सरसाइज 5.4 का। देखिए यहाँ पर हम बात करते हैं पांचवें प्रश्न की, और पांचवें प्रश्न के जो है तीन पार्ट दिए गए हैं बच्चों। पांचवें प्रश्न के तीन पार्ट हैं और तीनों पार्ट बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, इस बात को आप ध्यान में रखिए। तो यहां पर प्रश्न यह है कि नीचे दिए गए नीचे दिए गए योगफल की गणना कीजिए, योगफल की गणना कीजिए, यह प्रश्न है। देखिए प्रश्न को लिख देंगे जिससे कि आपके लिए समझ में आ जाए कि प्रश्न क्या है और प्रश्न की शुरुआत किस सवाल से हो रही है। तो पहला हमारा सवाल है, ये लिखा है सात प्लस दस सही एक बटा दो, ये लिखा है प्लस चौदह और plus dot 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 plus eighty four तक ये है। अब यहां पर आपके लिए इसके योगफल इसका ज्ञात करना है, तो किस तरीके से हम इनका योगफल ज्ञात करेंगे इस बात को हम बताएंगे आपके लिए। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके सामने है। तो बेटा सबसे पहले हम यहाँ पर जानते हैं, देखिए हमारी एपी सीरीज चल रही है बेटा, और एपी सीरीज के अंतर्गत हम यहाँ पर आपके बताने वाले हैं। तो सबसे पहला हमारा जो पद है ए, वो है सात। ए का मान मैंने लिख दिया सात। ए का मान क्या है, सात है। अच्छा डी का मान निकालेंगे तो डी का मान निकालेंगे यहां पर T two minus T one, ऐसे निकालेंगे। तो T two minus T one मतलब दूसरा पद, तो दूसरा पद ये लिखा हुआ है, तो मैंने लिख दिया दस सही एक बटा दो और माइनस पहला पद क्या है तो वो है सात, ये पहला पद लिख लिया। क्लियर है, देखते जाइए ध्यान से सवाल को करेंगे। तो हमने बराबर का चिन्ह लगा दिया। देखो दस दूना क्या हो जाएगा बीस, और बीस और एक उसमें जुड़ जाएगा, तो हमारे पास हो गया इक्कीस बटा दो।
इक्कीस बटा दो। और फिर माइनस का यहाँ पर ले लिया हमने, सात है, हमारे पास सात चल रहा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इक्कीस बटा दो माइनस सात ये लिखा है। तो आपके लिए अब क्या करना है, अब ये करना है कि देखो भाई एलसीएम ले लेते हैं, तो इक्कीस तो ऐसा ही रहेगा, इक्कीस ऐसा ही रहेगा, और बेटा क्या करेंगे, माइनस सात की गुणा दो से कर देंगे, तो सात दूनी चौदह और बटे में फिर दो आ जाएगा, क्योंकि हमने दो को लासा लिया है, दो को एलसीएम ले लिया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल हो रहे हैं आपके लिए, आप ध्यान रखना कि हम किस तरीके से कैलकुलेशन को कर रहे हैं, किस तरीके से समझा रहे हैं, तो आपके लिए ध्यान से समझना है। देखिए इक्कीस माइनस चौदह यहाँ पर है, तो आप सात जो है सात बचेगा यहाँ पर, तो सात और बटे में कितना जाएगा दो, सात बटे दो आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सात बटे दो आ गया, यानी डी का मान सात बटे दो यहां पर प्राप्त हो गया। डी का मान, डी का मान सात बटे दो आ गया। अगर डी का मान सात बटे दो आ गया है तो हम यहां पर यह भी पता करेंगे कि इसमें कित, कितने पद हैं, इस सीरीज में कितने पद हैं, इस बात को हम पता करेंगे। तो इस बात को पता करने के लिए हमें फार्मूला लगाना पड़ेगा। यहां पर यह अंतिम पद है 84, ये 84 जो है अंतिम पद है इसका। तो हम यहां पर देखिए ध्यान से लिखेंगे L बराबर 84, ये और ये अंतिम पद है आपका। अगर अंतिम पद है तो आपके लिए करना क्या है, ध्यान से देखेंगे। अंतिम पद है तो फार्मूला होता है L बराबर A plus N minus one into D, ये होता है, ये फार्मूला है, सूत्र है। तो हम नंबर ऑफ टर्म्स निकालेंगे, पदों की संख्या निकालेंगे। तो L का मान हमारे पास है चौरासी बराबर में A का मान, A का मान देखिए हमारे पास क्या लिखा हुआ है सात, तो मैंने रख दिया यहां पर सात plus n minus one into D है, तो मैं लिख दे रहा हूं n minus one into D का मान हमारे पास आ चुका है सात बटा दो, तो यहां हम लिख देते हैं डी का मान सात बटा दो, ये हो गया, ठीक है। तो यहां पर आपके लिए आ जाएगा 84, सात को इधर लाएंगे माइनस का सात बराबर में n minus one into seven upon two, ये हो गया। अब ये घटा लेंगे यहाँ पर, चौदह में से सात गया, सात बचेगा और यहाँ पर बचेगा सात, सतहत्तर हो गया। और बराबर में सात बटे दो की गुणा होगी, ये n माइनस वन ऐसे ही लिख रहा है, ऐसे ऐसे ही लिख लो n माइनस वन और इंटू में आपके लिए लिख देना है सात बटे दो, ये लिख देना। अब ये जो सात बटे दो लिखा हुआ है, ध्यान से देखेंगे, सात बटे दो लिखा हुआ है, ये नीचे चला जाएगा तो यानी सतहत्तर और बटे में आ जाएगा सात बटा दो, क्योंकि हमने नीचे कर लिया है, बराबर में n माइनस एक, ये क्लियर है। अब इस तरीके से हम यहाँ पर यहां तक ले आए हैं, अब आगे बढ़ाएंगे। देखो सतहत्तर सात बटे दो लिखा हुआ है तो ये दो ऊपर चला जाएगा, तो हम अगला नेक्स्ट स्टेप लिख रहे हैं। तो मैंने लिखा सेवेंटी सेवन इंटू में दो ऊपर चला जाएगा और सात हमारे पास नीचे आ जाएगा और बराबर में हो जाएगा आपके लिए n minus one, n minus one हो गया। अब सात से इसको कैंसिल कर देंगे तो सात एकम सात, सात एकम सात, ये कट जाएगा और ग्यारह दूनी बाईस हो जाएगा, बराबर में n minus one, n minus one, ये वन लिखा हुआ है, एन माइनस वन। तो यहां पर आप देखिए एन तो यहीं रहेगा, वन को इधर ले आते हैं तो बाईस प्लस एक बराबर में एन, तो बाईस और एक कितना हो जाएगा तो तेईस हो जाएगा, यानी तेईस बराबर एन, तो एन का मान इस हिसाब से आ जाएगा हमारे पास तेईस, एन का मान तेईस आ गया। यानी इसमें जो नंबर ऑफ टर्म्स है, पदों की जो संख्या है वो तेईस है। अगर तेईस है तो तेईस पदों का योग भी निकालना पड़ेगा भाई मेरे, तो योगफल ज्ञात करना है क्योंकि, तो हम लिखेंगे एस ट्वेंटी थ्री बराबर twenty three upon two, formula होता है ये एन बटे दो, दो ए, ए का मान हमारे पास है यहां पर देखिए सात, ए का मान सात है, plus n minus one into D यानी बाईस हो जाएगा, क्योंकि एन माइनस वन का मतलब तेईस माइनस एक, बाईस हो गया। और डी का मान है हमारे पास, डी का मान है सात बटे दो, तो हमने रख दिया यहां पर सात बटा दो, ये रख दिया। अब देखिए तेईस बटा दो को तो हम ऐसे ही रख के यहां पर चलाएंगे, तेईस बटा दो, और ये हो जाएगा दो सत्ते चौदह और प्लस बाईस गुणे जो सात बटे दो है इसको काट देंगे दो से ग्यारह बार में, ये तो कट जाएगा, तो ग्यारह सती सतहत्तर आ जाएगा यहाँ पर। तो ये आ गया तेईस बटे दो और चौदह प्लस सतहत्तर, आप जोड़ लेंगे इसको। तो यहां पर देखेंगे, अब यहां पर इधर देखो तेईस बटा दो और चौदह और सतहत्तर को जोड़ लेंगे, देखो सात और चार ग्यारह का एक और हासिल लगा एक और सात और एक आठ और एक नौ, ये आ गया। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, यहां पर आपके लिए एस ट्वेंटी थ्री निकालने हैं भाई मेरे, तो दो है यहां पर और ये है, तो twenty three into ninety one गुणा कर लेते हैं, दो से भाग कर देंगे या तो इसको दो से भाग कर लो, तो मैं इसको ही कर देना, देखो दो एक कम दो और फिर तीन के लिए दो एक कम दो, फिर दो पंजे दस, ग्यारह दशमलव पाँच और गुणे इक्यानवे, तो हम इसकी गुणा कर देते हैं एक सौ पंद्रह की इक्यानवे से, तो एक से करेंगे तो पाँच एक एक क्रॉस नौ पच्चे पैंतालीस का पाँच हासिल लगा चार और नौ एक कम नौ चार तेरह का तीन हासिल लगा एक, नौ एक कम नौ और एक दस।
पाँच पाँच एक छः तीन एक चार एक जीरो वन, ये आ गया one zero four point six five. इस हिसाब से हम यहाँ पर जो है पॉइंट एक के बाद लगा हुआ है तो यहाँ पॉइंट लगा देंगे, यानी एक सौ चार छः दशमलव पाँच जो है इसका आंसर आ जाएगा, यानी तेईस पदों का जो योग आ जाएगा वो इस तरीके से यहाँ पर one zero four six point five आ जाएगा। तो बच्चों हमारा यहाँ पर पहला पार्ट हुआ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट था, हमने आपके लिए बताया। अब हम आपके लिए जो है इसका दूसरा पार्ट कराएंगे, तो इस तरीके से दूसरा पार्ट देखेंगे। देखिए बच्चों यहाँ पर हम आपके लिए पार्ट बताएंगे पांचवें का जो है, पांचवें का दूसरा पार्ट। तो दूसरा पार्ट हमारे पास क्या दिया गया है, यहां पर दिया गया thirty four plus thirty two plus thirty और plus dot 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 plus ten, दस तक आई है सीरीज। अगर दस तक सीरीज आई है तो इस हिसाब से अगर हम कह सकते हैं इसका जो है अंतिम पद दस है, ठीक है। अंतिम पद क्या है इसका, दस है, दस है, अंतर तो वही रहेगा। देखो हमारे पास यहाँ पर सबसे पहले इनका योगफल निकालना है, योग ज्ञात करना है, तो हम यहाँ पर a बराबर कितना मान के है, कितना है चौंतीस, a का मान चौंतीस है, ठीक है। इसी तरीके से d का मान निकालेंगे तो d का मान होता है T two minus T one, D का मान होता है T two minus T one. तो d बराबर यहां पर T two minus T one का मतलब है टी टू दूसरा पद बत्तीस है और माइनस टी वन का मतलब कितना है चौंतीस है। तो हमारे पास यहां पर हो जाएगा बत्तीस और चौंतीस, ये ज्यादा है ये कम है तो घटा लेंगे, माइनस का हो जाएगा दो, कितना हो जाएगा माइनस का दो, यानी d का मान जो है इसके लिए माइनस का दो आएगा। अगर d का मान माइनस दो है, अगर d का मान माइनस दो है तो हम क्या करेंगे, तब देखें सीरीज आप देख ली ध्यान से, इसका लास्ट जो टर्म है वो दस है, ये तो हम लिख देंगे L का मान जो है यहां पर वो है दस, L का मान कितना है दस है, लास्ट टर्म दस है। तो अगर लास्ट टर्म दस है तो इस हिसाब से कितना फार्मूला होता है हमारे लिए, क्योंकि हमें नंबर ऑफ टर्म्स निकलना है, पदों की संख्या निकालनी है बच्चों, तो फार्मूला लगा देंगे L बराबर a plus n minus one into D. L का मान है दस बराबर में a का मान है चौंतीस plus n minus one into D, D का मान है हमारे पास माइनस का दो, ये है। तो दस चौंतीस को इधर ले आएंगे, माइनस का चौंतीस बराबर में n minus one into minus two, ये है। तो दस चौंतीस और ये दस है, तो आपके लिए यहां पर चौबीस हो जाएगा माइनस का, तो माइनस का चौबीस बराबर में n minus one into minus two, ये आ गया।
तो एन माइनस वन को तो यहीं रोक लेंगे, माइनस दो को नीचे भेज देंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे हम माइनस का चौबीस बटे में माइनस का दो आ जाएगा और बराबर में हो जाएगा आपके लिए एन माइनस वन, ये एन माइनस वन। यहाँ माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा तो बारह बारह में ये कट जाएगा, तो बारह बराबर एन माइनस वन ये आ गया। तो इस हिसाब से बारह और वन इधर आ जाएगा तो हो जाएगा प्लस का वन बराबर में एन, तो बारह और एक हो जाएगा आपके लिए तेरह, तेरह बराबर में एन। एन का मान तेरह आ गया, एट इंप्लाइज करके लिख देंगे कि एन का मान जो है वो तेरह है, एन का मान तेरह। अगर एन का मान तेरह आ गया इसका मतलब तेरह पदों का योग निकालना है, तो तेरह पदों का योग निकाल लेते हैं। एस थर्टीन बराबर एन बटे दो होता है तो तेरह बटे दो हो गया, दो गुणे ए, ए का मान है चौंतीस, ये देखो लिखा हुआ है ए का मान है चौंतीस, plus N minus one into D, N minus one मतलब तेरह माइनस एक बारह हो जाएगा, और गुणा डी, डी का मान है माइनस दो। क्लियर है? अब इसको सॉल्व करेंगे तो तेरह बटे दो ब्रैकेट दो की गुणा चौंतीस से करा लेंगे, दो चक्के आठ और दो तिया छः, इस तरीके से ये छः हो गया। और प्लस, प्लस क्या है यहाँ पर माइनस हो जाएगा, बारह दूनी चौबीस, बारह की गुणा दो से हो जाएगी माइनस का चौबीस, ये आ गया। अब क्या करेंगे, ये तेरह बटे दो लिखा हुआ है, अब आठ में से चार गया चार बचा, और छह में से दो गया चार बच गया। अब दो से इसको भाग कर देंगे, दो दूनी चार, दो दूनी चार, ये कैंसिल हो जाएगा बाईस बार में, तो तेरह गुणे बाईस ये है, तो बाईस की गुणा हम तेरह से करके आपको दिखा दे रहे हैं कि कितना सम आएगा। तीन दूनी छः, तीन दूनी छः क्रॉस एक दूना दो, एक दूना दो, तो ये आ गया छः और छः दो आठ और ये दो, दो सौ छियासी, यानी तेरह पदों का योग जो है, तेरह पदों का योग होगा दो सौ छियासी, ये सम हो जाएगा इसका, ये योग हो जाएगा इसका, यही हमारा आंसर होगा। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने आपके लिए दूसरा पार्ट करवा दिया है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है दूसरा पार्ट भी, और ऐसे सवाल भी पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, तो हमेशा याद रखना प्रश्न को करते समय आप यह ध्यान रखेंगे कि कहीं ना कहीं मिस्टेक नहीं हो, जल्दबाजी ना करें आप, और ध्यान से करिए प्रश्न को, ठीक है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है, जिस तरीके से हम आपको पढ़ा रहे हैं उसी तरीके से आपको करना है। देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर हम आपके लिए पांचवें का थर्ड पार्ट कराते हैं, तो पांचवें का यहाँ पर थर्ड पार्ट शुरू कर देते हैं। देखिए थर्ड पार्ट क्या है, थर्ड पार्ट ये लिखा है माइनस का पांच और प्लस का माइनस आठ और प्लस का माइनस ग्यारह, ये है, और प्लस डॉट डॉट यहां पर प्लस करके माइनस का 230 है, ये है। अब आपके लिए इसके लिए निकालना है टर्म यानी पदों का योगफल। तो हमें पद को पता करने के लिए क्या-क्या चीजों की जरूरत है। देखिए सबसे पहले हमें ए की जरूरत है। ए का मतलब पहला पद, तो पहला पद है हमारे पास माइनस का पांच, और डी की जरूरत है, डी का मान होता है T two minus T one, यानी दूसरा पद क्या है माइनस का आठ है, और माइनस टी वन यानी पहला पद क्या है माइनस का पांच है, तो माइनस का पांच लिख दिया हमने। तो ये हो जाएगा माइनस का आठ और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस पांच, और आठ में से पांच चला जाएगा तो बचेगा माइनस का तीन। कितना? माइनस का तीन। तो डी का मान माइनस का तीन आ गया है, ए का मान माइनस का पांच आ गया है, और हमें ज्ञात करना है पहले पदों की संख्या निकालनी पड़ेगी। तो पदों की संख्या निकालने के लिए हमारे जो लास्ट टर्म है वो 230 है, माइनस का 230, तो हम लिख देते हैं यहाँ पर लास्ट टर्म जो है माइनस का 230 है, ये हमने लिख दिया। तो फार्मूला लगा देंगे L बराबर A plus N minus one into D. ये L का मान है हमारे पास माइनस का 230 बराबर ए, ए का मान है हमारे पास माइनस पांच plus N minus one into D, D का मान है हमारे पास माइनस का कितना तीन, ये है। तो माइनस का 230 और ये जो माइनस का पांच है वो उधर ले आइए, प्लस का पांच हो जाएगा बराबर में n minus one into minus तीन। तो 230 में से पांच चला जाएगा क्योंकि माइनस का है ज्यादा, माइनस का ही आएगा, तो ये आ जाएगा आपके लिए 225, माइनस का 225 आ जाएगा बराबर में n minus one into minus तीन, ये आ जाएगा। ठीक है, अब क्या करेंगे, ये जो माइनस तीन लिखा हुआ है वो नीचे चला जाएगा, तो माइनस का 225 और बटे में आ जाएगा माइनस का तीन और बराबर में n minus one. ये माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा तो हो जाएगा आपके लिए 225 और बटे में तीन, ठीक है, और बराबर में n minus one. तीन से भाग कर देंगे इसके लिए, तीन सत्ते इक्कीस, एक बचा पंद्रह हो गया, तीन पचे पंद्रह यानी पचहत्तर आ गया। तो पचहत्तर बराबर में n minus one, तो ये आ गया। अब पचहत्तर और यहाँ पर n minus one लिखा हुआ है तो वन को इधर ले आएंगे और ये हो जाएगा प्लस का वन और बराबर में हो जाएगा n, plus का वन बराबर में n। तो पचहत्तर और एक मिला करके हो गया छिहत्तर बराबर में n। तो n का मान कितना आ गया 76 यानी छिहत्तर, यानी इसमें जो पदों की संख्या होगी वो छिहत्तर होगी। तो इनको पदों का योग भी निकालना पड़ेगा, तो निकालते हैं। देखिए एस सेवेंटी सिक्स बराबर तो सेवेंटी सिक्स अपॉन टू टू इंटू ए, तो टू इंटू ए, ए का मान हमारे पास, ए का मान है माइनस पाँच, माइनस पाँच लिख दिया, plus n minus one into d यानी seventy five into d, d का मान हमारे पास है माइनस का तीन, तो माइनस का तीन लिख दिया और ब्रैकेट क्लोज। तो एस सेवेंटी सिक्स बराबर दो से काट देंगे, दो तीन छः और दो अट्ठे सोलह यानी अड़तीस, तो अड़तीस ये आ गया, दो पंजे दस माइनस का दस, और यहाँ तीन की गुणा हो जाएगी, तीन पच्चे पंद्रह का पाँच और हासिल लगा एक, तीन सत्ते इक्कीस और एक बाईस, ये आ गया माइनस का दो सौ पच्चीस। तो एस सेवेंटी सिक्स बराबर थर्टी एट और ये दो सौ पच्चीस और ये दस जुड़ जाएगा तो माइनस का दो सौ पैंतीस आ जाएगा, ठीक है ना, माइनस का दो सौ पैंतीस। तो हम गुणा करा देंगे दो सौ पैंतीस की अड़तीस से, तो आठ पंजे चालीस का जीरो हासिल लगा चार, आठ तीन चौबीस और चार अट्ठाईस का आठ हासिल लगा दो और आठ दूनी सोलह सत्रह अठारह, ये आ गया गुणे तीन पच्चे पंद्रह का पाँच हासिल लगा एक और तीन तीन नौ और एक दस का जीरो और हासिल लगा एक, तीन दूनी छः और एक सात, प्लस कर देंगे जीरो, आठ पाँच तेरह का तीन हासिल लगा एक, आठ एक नौ सात एक आठ, ये आ जाएगा माइनस का एट नाइन थ्री जीरो इसका जो है सम आ जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। इस तरीके से हम कह सकते हैं यहाँ पर आपके लिए जो है तीसरा पार्ट भी खत्म हो गया पांचवें का। और अब हम बात करते हैं छठे प्रश्न की, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न होने वाला है छठा प्रश्न।